वेटिंग और RAC टिकिट कैंसल करने पर कितना मिलेगा रिफंड? वेटिंग या RAC टिकिट को ट्रेन चलने के 30 मिनट पहले तक कैंसल करवाने पर किराया रिफंड मिल जाता है। इंटरनेट से बुखवे टिकिट को इंटरनेट पर ही कैंसल किया जा सकता है। जिसके बाद करीब 60 रुपे काट कर बाकी पैसा रिफन कर दिया जाता है। अगर कोई ट्रेन अपने चलने के टाइम से 3 घंटे से ज्यादा लेट है और देरी की वज़ा से आप टिकेट कैंसल करवाते हैं तो बिना कोई कैंसलेशन चार्ज काटे पूरा पैसा वापस कर दिया जाता है। फिर चाहे टिकेट कंफर्म वेटिंग या आरेसी में ही क्यों ना हो। अगर रेलवे खुद से ही कोई ट्रेन कैंसल कर देता है तो ओनलाइन टिकेट आटोमेटिक कैंसल हो जाता है और इसका रिफन्ड आपके अकाउंट में वापस आ जाता है लेकिन काउंटर से लिए टिकेट का किराया अपने आप रिफन्ड होकर आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा लेकिन काउंटर टिकेट का रिफन्ड आपको काउंटर से ही जाकर लेना होगा